तो जय हिंद देवी लवर्स। तो दोस्तों, कैसे मूव ओएस 3.0 में फॉल डिटेक्शन फीचर काम करेगा, इसके लिए कौन से सेंसर्स जिम्मेदार हैं और आपको कैसे ये देखने को मिलेगा इम्प्लीमेंटेशन इसका। दोस्तों, ये वीडियो थोड़ा इन्फॉर्मेटिव है, हो सके तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हमें ऐसा कॉन्फिडेंस मिलता रहे और हम आपके लिए ऐसा यूनिक कंटेंट बनाते रहें। तो दोस्तों, इसके लिए जिम्मेदार होते हैं हमारे दो सेंसर्स, जिनको हम एक्सेलरोमीटर और जायरोस्कोपिक सेंसर्स बोलते हैं। ये माइक्रो इलेक्ट्रोमैकेनिकल सिस्टम्स के फॉर्म में आते हैं जो बहुत ही छोटे होते हैं और आपके Ola Electric Scooter के मदरबोर्ड में पहले से ही दिए गए हैं। इन दोनों सेंसर्स को हम मोशन प्रोसेसर सेंसर्स भी बोलते हैं, या क्योंकि ये मोशन और ओरिएंटेशन डिटेक्ट करने के काम आते हैं किसी भी ऐसी चीज़ के जिसमें ये लगाए जाते हैं। एक्सेलरोमीटर सेंसर तीनों एक्सेस की एक्स वाई जी की लीनियर एक्सेलरेशन डिटेक्ट करता है। वहीं जायरोस्कोप एंगुलर वेलोसिटी मेजर करता है हर एक्सेस की, जिसको आप यॉ रोल पिच के नाम से भी जानते हैं। एक कंबाइंड फ्यूज़न एल्गोरिथम से मिलके जायरोस्कोप और एक्सेलरोमीटर का डेटा ये दिखाने के काम आता है कि ओरिएंटेशन क्या है किसी ऑब्जेक्ट की। जैसे इस केस में मान लीजिए Ola Electric Scooter की। आप देख सकते हैं मेरे पास भी एक एक्सेलरोमीटर और जायरोस्कोप का सेंसर है, यानी कि ये चिप में ऑलरेडी एम्बेडेड है और एक ही चिप में दोनों सेंसर एम्बेडेड हैं। और इसके साथ ही आप देख सकते हैं कि ये कितना छोटा है जो मैंने आपको दिखाया है। इस इसके एडवांस एल्गोरिथम की प्रोग्रामिंग से आप इसको जो चाहें डिटेक्ट करवाने में मदद कर सकते हैं। ये सेंसर्स आपके स्मार्टफोन में भी लगे होते हैं जो आपकी लैंडस्केप और जो पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन होती है उसको डिटेक्ट करते हैं। दोस्तों, इमेजिन कीजिए इस पिक्चर को जिसमें एक्स वाई और जी एक्सिस देख रहे हैं आप। इसमें यॉ, पिच और रोल की मूवमेंट आपको दिखाई जा रही है। अब स्कूटर अगर एक तरफ गिरेगा या दूसरी तरफ गिरेगा तो उसकी रोल की मूवमेंट जो होगी वो चेंज होगी, यानी कि सेंसर जो वैल्यू देगा वो रोल की एक्सिस के अबाउट चेंज हो रही होगी। एक तरफ नेगेटिव होगी और एक तरफ पॉजिटिव होगी, जो ये प्रिडिक्ट करने में हमारी मदद करेगी कि क्या स्कूटर खड़ा हुआ है या फिर स्कूटर गिर गया है। ऐसी कंडीशन में जायरोस्कोपिक का जो सेंसर डेटा होगा रोल एक्सिस के अबाउट वो माइक्रो कंट्रोलर को जाएगा जो ओला के मदरबोर्ड में लगा हुआ है, और एडवांस फ्यूजन सेंसर मैकेनिज्म के अंतर्गत माइक्रो कंट्रोलर को ये डिसाइड करने में मदद करेगा कि स्कूटर खड़ा है कि गिर गया है, जिससे इसकी एग्जैक्ट थ्री डी ओरिएंटेशन का पता चल जाएगा। तो दोस्तों, आपको ये सारी चीज़ें मोटे तौर पे मैं समझा रहा हूँ और आपको ये चीज़ें आनी भी चाहिए क्योंकि ये एडवांस मैथमेटिक्स नहीं है। ये सारी चीज़ें ये बड़ी कॉमन होती हैं जो आज के हर एक ऐसे स्मार्टफोन या गैजेट में यूज़ होती हैं जो आप अपने डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं।
अब दोस्तों फॉल्ट डिटेक्शन फीचर का यूज़ कैसे होगा? फॉल्ट डिटेक्शन डिटेक्ट होने पे या तो आपकी मोटर ऑफ कर दी जाएगी या फिर आपको एक इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर पे मैसेज करने का भी प्राविधान हो सकता है, वो जैसा भी ओला करना चाहे। लेकिन मैंने आपको मेन टेक्नोलॉजी समझाई है कि कैसे जायरोस्कोपिक सेंसर डेटा को यूज़ करके आप किसी भी चीज़ का थ्री डी ओरिएंटेशन डिटेक्ट कर सकते हैं, और यही केस होगा Ola electric के फॉल्ट डिटेक्शन सेंसर के केस में। यहाँ तक कि आप अगर इसको एडवांस सेंसर एल्गोरिथम को यूज़ करेंगे तो जायरोस्कोपिक और एक्सेलेरोमीटर के डेटा से ये भी पता चल जाएगा कि स्कूटर कितने एंगल पे झुका हुआ है, यानी कि ये एक्यूरेट थ्री डी पोजीशनिंग दे देता है किसी भी ऑब्जेक्ट की। तो उम्मीद है दोस्तों आपको मोटे तौर पे ये पता चल गया होगा कि सेंसर्स कैसे काम करते हैं थ्री डी के, यानी कि एक्सेलेरोमीटर और जायरोस्कोप, और कैसे इनका यूज़ करके किसी भी थ्री डी ऑब्जेक्ट की ओरिएंटेशन का पता लगाया जाता है। उम्मीद है आपको दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको नहीं पसंद आया तो कोई बात नहीं, आप इसको दोबारा देख के फिर समझ सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों मैं आपको बेहतरीन टेक्नोलॉजीज़ के इनसाइड व्यूज़ प्रोवाइड कर पाता हूँ अपने वीडियोज़ में। अगर आपको ऐसे वीडियोज़ पसंद आते हैं और आप ऐसे ही वीडियोज़ देखना चाहते हैं ईवीज़ के बारे में, तो कृपया हमें सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर भी कर दें। जय हिंद ईवी लवर्स।